IPL 2024 का 21 मुकाबला लखनाव सुपर जैंट्स और गुजराट टाइटन्स की बीच खेला जाएगा यह मैच रविवार 7 अप्रेल को साम सारे 7 वज़े लखनाव के इकाना स्टेडियम में होगा लखनाव की इस सीजन की सुरुआत खराब रही थी रजस्तान ने लखनाव को 20 रन से हराय था अलाकि दो मैच लगातार जीत कर विजयरियत पर सवार हो गई वहीं दूसरी तरफ एक नए कप्तान सुबमंगिल की अगवाई में गुजराट का प्रदर्सन मिला जो देखने को मिला है गुजराट ट्रैसन्स ने अब तक 4 मैच खेलें जिसमें उन्हें दो में जीत और दो में हार मिली है जीटी ने पंजाब कींज के खिलाफ अपना पिछला मैच गवाया था ऐसे में गुजराट लखनाव के खिलाफ हर हाल में जीत दर्ज करना चाहेगी तो चलिए अब आपको बताते हैं लखनाव की पिछ का मिजाज इकाना इस्टेडियम के पिछ पर गेंदवाज हावी रहते हैं यहां दो तरफ की पिछ है एक काली मिटी वहीं दूसरी लाल मिटी काली मिटी की पिछ पर इस्पिनर्स अपनी फिरकी पर बल्ले बाजो को नचाते दिखते हैं वही लाल मिटी की पिछ पर अच्छा बाउंस देखनों को मिलता है जो बल्ले बाजो को लिए काफी मददगार साबित होता है ऐसे में यह देखना एहम होगा कि लखनाव और गुजरात का मुकाबला किस पीच पर खेला जाता है काली मिट्टी पर मैच हुआ तो गेंद रुप कर आएगी और बल्ले बाजो कोरान बनाने में दिक्कत होगी वहीं लाल मिट्टी पर मैच हुआ तो उभरते हुए रफ्तार किंग मैंक यादो को तूफान देखनों के मिल सकता है वहीं बात करें आकड़े कीत इस मैदान पर आईपेल के अब तक आठ मैच हुए हैं जिसमें पहले बैटिंग करने वाली टीम ने पांच मुकाबले अपने नाम किये हैं जब भी लक्ष का पीच्छा करते हुए तीन बाट टीम ने जेत भी दर्ज किया है अला कि पहली पारी का उसत स्कोर एक से क्यावन रहा है वहीं दूसरी पारी का उसत स्कोर यहाँ पर 126 रहा है अला कि पंजाब के खिलाफ लक्ष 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 नव ने 109 का स्कोर बनाये था एनपी टाइम्स की रिपोर्ट